जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। मैं doctor Ajay Sharma, writer and educator, आपके अपने इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण कोर्स के बारे में, वो है CA. आपने बहुत सारी बार CA का नाम सुना होगा, आपको कभी ना कभी CA की जरूरत भी पड़ी होगी। आपके दिमाग में आया होगा ये सवाल कि आखिरकार CA किस तरीके से बनते हैं, CA बनने के लिए क्या Eligibility Criteria चाहिए, CA बनने के लिए क्या Age लिमिट चाहिए, CA बनने का प्रोसेस क्या होता है, CA बनने के लिए हमें कौन सा कोर्स करना होता है, CA बनने के लिए हमें कौन सा एग्जाम देना होता है, CA बनने के लिए Age लिमिट क्या चाहिए। इस तरीके से आपके दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चन आए होंगे CA को लेकर। तो आज मैं इस वीडियो में CA से संबंधित आपके दिमाग में जितने भी क्वेश्चन आते हैं हर एक क्वेश्चन का जवाब देने वाला हूं। तो हम शुरुआत करते हैं अपने इस वीडियो की, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है प्यारे साथियों, यदि आपने अभी तक आपके इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से मैं आपको इसी तरीके से बहुत सारे कोर्सों, बहुत सारी नौकरियों की बिल्कुल ऑथेंटिक, बहुत ही सटीक जानकारी देता रहूंगा। अब हम बात करते हैं CA के बारे में। प्यारे साथियों, सबसे पहले यदि हम CA की फुल फॉर्म की बात करें तो CA का पूरा नाम होता है चार्टेड अकाउंटेंट। ठीक है, जो CA की डिग्री होती है प्यारे साथियों, एक वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल डिग्री होती है। ठीक है, CA की जो डिग्री है वो वर्ल्ड क्लास प्रोफेशनल डिग्री होती है और CA का फुल फॉर्म चार्टेड अकाउंटेंट होता है। अब हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं Salary के बारे में कि CA को Salary कितनी मिलती है। प्यारे साथियों, जो Salary होता है ना वो एक स्टूडेंट के लिए सबसे बड़ा मोटिवेशन होता है। यदि Salary ज्यादा मिलती है तो ज्यादा मोटिवेशन आता है, Salary कम मिलती है तो कम मोटिवेशन आता है। तो हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं CA की Salary के बारे में। देखो, जैसे आप CA का कोर्स कंप्लीट करोगे तो आपकी जो स्टार्टिंग Salary है वो कम से कम अस्सी हजार रुपए मंथली रहने वाली है। और यदि हम CA की स्टार्टिंग मैक्सिमम Salary के बारे में बात करें तो यह डिपेंड करता है आपके स्किल के ऊपर। यदि आपको बहुत अच्छा खासा नॉलेज है CA का, आपने CA की बहुत ही अच्छे तरीके से, सीरियसली तरीके से पढ़ाई की है, CA का बहुत अच्छा खासा स्किल है आपके अंदर, तो आपकी मैक्सिमम Salary 20 लाख रुपए मंथली, 30 लाख रुपए मंथली, 10 लाख रुपए मंथली भी हो सकती है। आपने बहुत सारी बार न्यूज़पेपर में सुना होगा कि CA टॉपर का प्लेसमेंट हुआ 3 करोड़ का, 2 करोड़ का, वो एनुअल होता है प्यारे साथियों। तो यदि 1 करोड़ रुपए साल का प्लेसमेंट होता है तो भी प्यारे साथियों 8 लाख रुपए मंथली मिलते हैं। तो CA की जो स्टार्टिंग Salary अस्सी हजार रुपए मंथली के आसपास होती है, कुछ स्टूडेंटों को इससे भी कम मिलता है, वो डिपेंड करता है आपके स्किल के ऊपर। और मैक्सिमम बिल्कुल अनलिमिटेड है, आप चाहो जितनी Salary ले सकते हो। उसके बाद में हम बात करते हैं Salary के इंक्रीजमेंट के बारे में। देखो, Salary का जो इंक्रीजमेंट है वो डिपेंड करता है आपके वर्किंग परफॉर्मेंस के ऊपर। यदि आपने बहुत सही ढंग से काम किया है, आपकी जो वर्किंग परफॉर्मेंस है वो बहुत अच्छी खासी है, आपको बहुत अच्छा खासा नॉलेज है, बहुत अच्छा खासा स्किल है, तो आपकी Salary इंक्रीजमेंट बहुत ज्यादा हो सकती है, डबल, तिगुना, चौगुना, पांच गुना भी हो सकता है। बाकी यदि हम एवरेज लेके चलें तो एनुअल लगभग 30 से 40% इंक्रीजमेंट होता है Salary में।
अब इसके अलावा प्यारे साथियों, इंडिया में जो CA का कोर्स है वो आईसीएआई के द्वारा पूरा करवाया जाता है। अब हम बात करते हैं Eligibility Criteria के बारे में कि CA बनने के लिए Eligibility Criteria क्या होना चाहिए। अब इसके बारे में बात करते हैं प्यारे साथियों। देखो, CA का कोर्स आप दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तरीका, यदि आपने अभी ट्वेल्थ पास किया है तो ट्वेल्थ के तुरंत बाद आप CA का कोर्स कर सकते हैं, या फिर आपने ग्रेजुएशन कर लिया है तो ग्रेजुएशन के बाद आप CA का कोर्स कर सकते हैं। आपने ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम से किया हो, चाहे आपने आर्ट्स से किया हो, चाहे आपने कॉमर्स से किया हो, चाहे आपने मैथ्स से किया हो, चाहे आपने बायोलॉजी से किया हो, आपने ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम से किया हो, आप CA का कोर्स कर सकते हैं। लेकिन यदि आपने कॉमर्स से किया है ट्वेल्थ, तो CA की पढ़ाई में आपको थोड़ा सरलता मिलेगी, CA की पढ़ाई आपको थोड़ी सी इजी हो जाएगी, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि जो CA का सिलेबस होता है वो ट्वेल्थ के कॉमर्स के सिलेबस के साथ थोड़ा बहुत जुड़ा होता है। हाँ, यदि आपके पास कॉमर्स नहीं है, आपके पास ट्वेल्थ में आर्ट्स है, बायोलॉजी है, मैथ है और आप CA की तैयारी करना चाहते हो, CA बनना चाहते हो, तो आप बिल्कुल बन सकते हो। थोड़े से दिन के लिए आपको थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी बस। इसके अलावा प्यारे साथियों, एक Eligibility Criteria ये भी है कि यदि ट्वेल्थ में आपके पास कॉमर्स थी तो आपके मिनिमम पचपन परसेंटेज होनी चाहिए, और यदि कॉमर्स के अलावा अदर सब्जेक्ट थे आपके पास ट्वेल्थ में तो आपके मिनिमम साठ परसेंट होनी चाहिए। इसी तरीके से ग्रेजुएशन का सिस्टम है। यदि आप ग्रेजुएशन के बाद CA का कोर्स करना चाहते हैं, आप किसी भी, आपने चाहे ग्रेजुएशन बीएससी किया हो, चाहे आपने बीए किया हो, चाहे आपने बीबीए किया हो, चाहे आपने बीसीए किया हो, आपने कोई भी ग्रेजुएशन का कोर्स किया हो, आप CA की तैयारी कर सकते हैं, आप CA बन सकते हैं। लेकिन यदि आपने कॉमर्स से ग्रेजुएशन किया है तो CA की पढ़ाई के दौरान आपको थोड़ा सा सरलता महसूस होगी, आपको थोड़ा ईजी महसूस होगा। और यदि आपने कॉमर्स के अलावा किसी अन्य स्ट्रीम से ग्रेजुएशन कर रखी है, जैसे आपने बीए कर रखा है, बीसीए, बीएससी कर रखा है, बीसीए कर रखा है, तो आपको CA की पढ़ाई के दौरान थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि यदि आपके पास कॉमर्स सब्जेक्ट नहीं है तो आप CA नहीं बन सकते। प्यारे साथियों, विदाउट कॉमर्स सब्जेक्ट के भी आप CA बन सकते हो, बस थोड़े से दिन के लिए थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। बहुत ज्यादा मेहनत का भी अंतर नहीं होगा कि जो कॉमर्स के स्टूडेंट हैं उनको CA के दौरान बिल्कुल ही ना मेहनत करनी पड़े और जो CA कॉमर्स के नहीं है उनको CA की पढ़ाई के दौरान बहुत ज्यादा मेहनत करना पड़े, ऐसा नहीं है। जो स्टूडेंट कॉमर्स सब्जेक्ट से हैं और जो स्टूडेंट कॉमर्स के अलावा किसी अन्य सब्जेक्ट से हैं, उनकी मेहनत के बीच में केवल उन्नीस बीस का अंतर होने वाला है, बस थोड़ा बहुत अंतर रहेगा। तो यदि आप कॉमर्स के अलावा किसी अदर सब्जेक्ट से हैं तो भी आप CA बन सकते हैं बिल्कुल सही ढंग से, अच्छी खासी मेहनत करके। उसके बाद हम कोर्स ड्यूरेशन के बारे में बात करें तो यदि आप ट्वेल्थ के बाद CA का कोर्स करते हो तो प्यारे साथियों आपका CA का कोर्स साढ़े चार साल का होगा, और यदि आप ग्रेजुएशन के बाद CA का कोर्स करते हो तो आपका CA का कोर्स तीन साल का होगा। अब उसके बाद हम बात करते हैं फीस के बारे में प्यारे साथियों। देखो CA की जो फीस होती है वो बहुत ही कम होती है। CA की फीस होती है प्यारे साथियों लगभग अस्सी हजार के आसपास, केवल अस्सी हजार के आसपास कंप्लीट फीस होती है CA की। आपको सुनकर हैरानी हो रही होगी कि यार बीएससी नर्सिंग की अस्सी हजार रुपए साल की लगती है, बीटेक की अस्सी हजार रुपए साल की लगती है, और यहाँ पर CA की कंप्लीट फीस ही अस्सी हजार के आसपास हो रही है। जी बिल्कुल, CA की कंप्लीट फीस ही अस्सी हजार के आसपास होती है। लेकिन यहाँ पर कोचिंग की जो फीस है वो बहुत ज़्यादा लगती है। यहाँ पर आपको बहुत सारी बार अलग अलग सब्जेक्ट्स की कोचिंग करनी पड़ती है, तो कोचिंग का जो खर्चा है वो बहुत अच्छा खासा होता है यहाँ पर। तो ओवरऑल यदि हम CA की फीस की बात करें, कोचिंग और कॉलेज फीस को लगाकर, तो प्यारे साथियों लगभग चार से पाँच या पाँच से छह लाख के बीच में बैठता है, क्योंकि यहाँ पर कोचिंग का बहुत बड़ा खर्चा होता है, कोचिंग बहुत महंगी होती है CA की। अब उसके बाद हम बात करते हैं कि CA क्या-क्या काम कर सकता है। यदि आप CA बन जाते हो उसके बाद आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करके गवर्नमेंट CA बन सकते हो, आप प्राइवेट CA बन सकते हो, आप खुद का अपना ऑफिस खोल सकते हो, आप अपना खुद का बिजनेस शुरू कर सकते हो। आपके पास चारों के चारों ऑप्शन हैं। CA क्या-क्या काम करता है? CA मैनेजमेंट का, पूरी कंपनी को चलाने का काम करता है, पूरी कंपनी को संभालने का काम करता है CA. CA मैनेजमेंट अकाउंटिंग का काम करता है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग का काम करता है, रिपोर्टिंग का काम करता है, अकाउंटिंग का काम करता है। अब हम बात करते हैं प्यारे साथियों, CA की जो पढ़ाई है वो कुल तीन चरणों में पूरी होती है। सबसे पहले होता है CA फाउंडेशन का कोर्स, उसके बाद होता है CA इंटर, इंटरमीडिएट का कोर्स और उसके बाद होता है CA फाइनल का कोर्स। ठीक है, तो CA की पढ़ाई है जो तीन चरणों में पूरी हो रही है। सबसे पहले CA फाउंडेशन, उसके बाद CA इंटरमीडिएट और उसके बाद CA फाइनल। CA फाउंडेशन के बाद CA इंटरमीडिएट होगा, CA इंटरमीडिएट के बाद CA फाइनल होगा। अब हम बात करते हैं Admission प्रोसेस। CA में आप Admission कैसे लें? प्यारे साथियों, CA में Admission लेने के दो तरीके हैं। पहला तरीका, या तो आप ट्वेल्थ के बाद CA की तैयारी करते हो या फिर आप ग्रेजुएशन के बाद CA की तैयारी करते हो। प्यारे साथियों, यदि आप CA के बाद ट्वेल्थ के बाद CA की तैयारी करते हो तो आपको एक सीपीटी, आईपीसीसी, CA फाउंडेशन का एग्जाम देना होगा। उस एग्जाम को यदि पास कर लेते हो तो आपका CA में Admission हो जाएगा। और यदि आप ग्रेजुएशन के बाद CA का, CA में Admission लेते हो, CA के कोर्स में Admission लेते हो, तो आप डायरेक्ट CA इंटरमीडिएट के कोर्स में Admission ले सकते हो। प्यारे साथियों ध्यान रखना, मैं यहां समझाता हूं आपको। देखो, यदि आप ट्वेल्थ के बाद CA करते हो तो आपका स्टार्टिंग चरण होगा CA फाउंडेशन का, और यदि आप ग्रेजुएशन के बाद CA का कोर्स करते हो तो आपका डायरेक्टली Admission होगा CA इंटरमीडिएट में। यदि आप ग्रेजुएशन के बाद CA का कोर्स करते हो तो आपको CA फाउंडेशन वाला कोर्स नहीं करना पड़ेगा, CA फाउंडेशन वाले स्टेज से नहीं गुजरना पड़ेगा। और यदि आप ट्वेल्थ के बाद CA की तैयारी करते हो, CA का कोर्स करते हो, तो आपका स्टार्टिंग होगा CA फाउंडेशन के साथ। तो ये एक थोड़ा सा अंतर होता है ट्वेल्थ के बाद CA करने पर और ग्रेजुएशन के बाद CA करने पर। तो इस तरीके से ये CA में Admission लेने का एक प्रोसेस था प्यारे साथियों। तो अब ओवरऑल आपको सारा सब कुछ समझ में आ गया होगा। अब अब मैं आपको समझाता हूं, बहुत सारे लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि हमें ट्वेल्थ के बाद CA का कोर्स करना चाहिए या हमें ग्रेजुएशन के बाद करना चाहिए। प्यारे साथियों, मैं आपको सजेस्ट करूंगा, यदि आप CA का कोर्स करते हो तो आप ट्वेल्थ के बाद करो, ना कि ग्रेजुएशन के बाद। हाँ, यदि आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लिया है, फिर आपका प्लान है कि CA बनूं तो फिर कर सकते हो। लेकिन यदि आपके पास ऑप्शन है, आपने अभी ट्वेल्थ पास किया, आप CA बनना चाहते हो, तो आप डायरेक्टली CA के कोर्स में Admission लो। यदि आपका टारगेट है CA बनना और अभी आप इलेवेंथ में Admission लेने वाले हो तो प्यारे साथियों आप कॉमर्स सब्जेक्ट लो, ज्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, तो CA के लिए कॉमर्स सब्जेक्ट है तो बहुत अच्छी बात है, बाकी अदर सब्जेक्ट से भी कर सकते हैं। और CA का कोर्स ट्वेल्थ के साथ यदि आप करते हो, ट्वेल्थ के तुरंत बाद आप करते हो तो बहुत अच्छी बात है, बाकी ग्रेजुएशन के बाद भी कर सकते हो। यदि आप ट्वेल्थ के बाद CA का कोर्स करोगे तो आपका CA का कोर्स टोटल पढ़ाई आपकी साढ़े चार साल की होने वाली है। और यदि आप ग्रेजुएशन के बाद CA का कोर्स करते हो तो प्यारे साथियों तीन साल का आपका ग्रेजुएशन का कोर्स और तीन साल का ही आपका साढ़े तीन साल का आपका CA का कोर्स, टोटल साढ़े छह साल की पढ़ाई हो जाएगी। बस ये अंतर है दो साल का। ट्वेल्थ के बाद CA का कोर्स करोगे दो साल बच जाएंगे आपके पास। तो ओवरऑल हमने CA के बारे में जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी थी सारी सब कुछ प्रोवाइड करवा दी। अभी भी आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर पूछें। आप चाहते हो मैं इसी तरीके से किसी अदर कोर्स के ऊपर वीडियो बनाऊं तो प्लीज आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।